Hello guys, welcome back to another Indian bike driving three D video. तो आज की वीडियो में फिर से हम लोग इसके Mythbusters को कंफर्म या बस करने जा रहे हैं। हमारा पहला मिथ ये है कि जिम क्लास पे जंप करो फिर देखो मैजिक। तो गाइस हमारे घर के ऊपर एक जिम है, अगर आपको पता होगा तो। फिर अगर आप इसके ग्लास पे जाके जंप करते हो कुछ इस तरीके से, फिर हम लोग भाई कांच के अंदर अटक जाते हैं। यहाँ पर मैं सच में अटक चुका हूँ गाइस, बिल्कुल भी एक्टिंग नहीं है ये, बिल्कुल खतरनाक वाला अटक चुका हूँ। और यहाँ से हम लोग अब बाहर निकल नहीं सकते। निकलने का एक तरीका है शायद से, लेकिन उसके लिए हमें आउट होना पड़ेगा। स्टिकी बॉम्ब्स बहुत सारे चिपका के यहाँ पे अगर एक्टिवेट कर दो तो शायद हो सकता है कि आप बाहर आ जाओ, लेकिन भाई आउट भी हो जाओगे। और मेरे को लगता है मैं तब भी बाहर नहीं आ पाया हूँ, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि बोलेरो के स्पीडोमीटर में एक सौ अठासी लिखा है। तो गाइस बोलेरो का चीट कोड है थ्री वन डबल ज़ीरो। आ गई है हमारी सुपर बोलेरो, बैठते हैं इसके अंदर, करते हैं फिर फर्स्ट पर्सन और देखते हैं क्या लिखा है स्पीडोमीटर में। गाइस स्पीडोमीटर में एग्जैक्ट एक सौ अठासी की स्पीड लिखी हुई है। अगर आप लाल वाला देखोगे, जो लाल डिजिट्स हैं वो एक सौ अठासी लिखा है, जो कि इसकी स्पीड है गाइस। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि हम लोग बोलेरो की छत के ऊपर नहीं चढ़ सकते हैं। तो फिर से बुलाते हैं बोलेरो को, थर्टी वन हंड्रेड है इसकी चीट कोड। फिर बुलाते हैं एक मिनी जेट पैक, क्योंकि अब भाई कहीं पे भी जाना बहुत ज़्यादा इजी हो चुका है इन जेट पैक की मदद से। तो बिल्कुल हम लोग इसके ऊपर बीचों बीच लैंड करेंगे गाइस, फिर एग्जिट मार देंगे जेट पैक से और फिर देखते हैं क्या हम लोग खड़े हो पाते हैं कि नहीं। तो इसके ऊपर हमने लैंड कर दिया है, एग्जिट किया और आप देख सकते हो कि मुझे भाई नीचे फेंक दिया गया है। तो बिल्कुल फ्लैट छत के ऊपर भी हम लोग खड़े नहीं हो पा रहे हैं, तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि न्यू अपडेट के बाद फुटपाथ के ग्राफिक्स चेंज हो गए हैं। तो ऐसा इसलिए लग रहा होगा क्योंकि भाई न्यू अपडेट में न्यू अल्ट्रा ग्राफिक्स आ चुके हैं, थोड़े बहुत ग्राफिक्स इसमें इन्हेंस कर दिए गए, इसलिए फुटपाथ पे देख लो चाहे आप रोड पे देख लो, कहीं कहीं पे आपको बहुत ज़्यादा अच्छे ग्राफिक्स देखने को मिलेंगे और इसलिए ज़्यादा क्लियर दिख रहा है। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि हेलीकॉप्टर में बैठने का स्टाइल चेंज हो गया है और उसकी आवाज़ भी बिल्कुल रियल हेलीकॉप्टर जैसी हो गई है। तो हमारे हेलीकॉप्टर का चीट कोड है गाइस एट थाउजेंड का, आ चुका है ये। पहले तो भाई बहुत डामाडोल होता था जैसे आता था, अब नहीं हुआ लेकिन। और अब देखो बैठने का तरीका भी चेंज हो चुका है, पहले गेट खोल के बैठता था, अब बिल्कुल जल्दी से बैठ जाता है टैंक की तरह, क्योंकि गेट है नहीं। अब इसकी आवाज़ सुनते भाई, आवाज़ तो बिल्कुल यार रियल हेलीकॉप्टर जैसी आ रही है गाइस, जैसे हेलीकॉप्टर के पंखे घूमते हैं ना वैसी आवाज़ आ रही है। पहले बहुत ही अलग आवाज़ आती थी, तो ये पूरी चेंज कर दी गई है गाइस। और पहले ना ये जो पीछे के ब्लेड दिख रहे हैं दो, ये शायद से ना थोड़ा रुक रुक के घूमते थे, लेकिन अब देखो ये बहुत तेज घूम रहे हैं। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि न्यू अपडेट के बाद नदी का पानी चेंज हो गया है, बहुत रियलिस्टिक लग रहा है। तो गाइस ये भी अपडेट में चेंज हुआ है, जो हमारा पानी है गाइस, पानी बिल्कुल ही चेंज हो चुका है, बहुत ज़्यादा रियल लगता है। इसके लिए मैं लेके चलता हूँ आपको बीच के पास। ये पानी देखो आप गाइस, ये पानी यार बिल्कुल ही नीला कर दिया है, फुल ब्लू कर चुके हैं। और अगर बिल्कुल पास से देखेंगे ना तो हमें इसकी वेव्स टाइप में भी ग्राफिक्स दिखती है। ये देखो गाइस, यहाँ से आपको दिख रहा होगा कि पूरा पानी जो है वो रियलिस्टिक बना दिया गया है, पूरा टेक्सचर दे दिया गया है। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि न्यू अपडेट में हेलीकॉप्टर का एफ पी पी मोड भी चेंज हो गया है। तो हेलीकॉप्टर को बुला लिया है मैंने, बैठते हैं इसके अंदर और करते हैं गाइस एफ पी पी। तो भाई बढ़िया, ये फिक्स हो चुका है गाइस। पहले हमारे एफ पी पी में हमारे घुटने दिखाई देते थे और कुछ भी नहीं, लेकिन अब बहुत बढ़िया दिखाई दे रहा है। और हमारे बंदे का हाथ भी देखो, वो जो पकड़ा है ना कंट्रोल पे, वो भी दिखाई दे रहा है। और मुझे तो ये लग रहा है, हाँ गाइस ये देखो हेलीकॉप्टर का इंटीरियर भी चेंज हो गया है। पहले यहाँ पे थोड़ी अलग टाइप में फोटोज़ रहती थी और कुछ कुछ अलग ही रहता था, लेकिन ये इंटीरियर भी इनने चेंज कर दिया हेलीकॉप्टर का। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारे अगले दो मिथ से गाइस, पहला ये है कि न्यू फायर ट्रक का फर्स्ट पर्सन कैमरा एंगल सभी कार से अलग है। तो न्यू फायर ट्रक आता है सिक्स जीरो सिक्स की ही चीट कोड से, जिससे पुराना वाला आता था। बैठते हैं हम लोग इसके अंदर और करते हैं गाइस फर्स्ट पर्सन। भाई फर्स्ट पर्सन हो गया है। अच्छा, इसका फर्स्ट पर्सन भी थर्ड पर्सन ही है। भाई ये कैसा फर्स्ट पर्सन है गाइस, कुछ तो अंदर का दिख ही नहीं रहा फर्स्ट पर्सन टाइप इसमें। बस कैमरा जो है वो साइड हो गया है। ये तो मैं थर्ड पर्सन में भी अगर राइट की तरफ घुमा दूं ऐसे तो भी वैसे दिखेगा। तो इसमें तो भाई कुछ भी चेंज नहीं है यार। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। और इनका अगला मिथ ये है कि न्यू हाउस के सामने जो कार स्पॉन रहती है, अगर हम हाउस से दूर जाके वापस आए तो वो गायब हो जाती है, जो कि गाइस ये फॉर्च्यूनर जो कि डिफॉल्ट में स्पॉन है। तो पहले हम लोग चलते हैं दूर थोड़ा। तो अपने न्यू हाउस के मैं थोड़ा सा दूर आ चुका हूँ गाइस। अब चलते हैं अपन लोग वापस और देखते हैं कि हमारी कार अगर गई तो भाई गई कहाँ पे। तो आ चुका हूँ मैं अंदर और ये देख लो कार जो है वो डिस्पॉन हो चुकी है। ये कैसे हो चुका है, क्योंकि ये कार तो भाई स्पॉन ही रहनी चाहिए पूरे टाइम। ऐसा तो नहीं है कि वहाँ खड़ी है पर दिखाई नहीं दे रही, छू के देखूँ क्या? नहीं यार, यहाँ से तो ये गायब हो ही चुकी है पूरी। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि अपडेट के बाद नाइट मोड में हमारे घर के लैंप में लाइट जलती है। तो हमारे सामने रखे हमारे दोनों लैंप गाइस करते हैं नाइट मोड। नाइन की चीट कोड है नाइट मोड की, ये किया और जैसे ही मैंने किया यहाँ पे कोई भी लाइट नहीं जली, घर की लाइट भी नहीं जली, ना ही इन लैंप्स की जली है गाइस। अब एक बार हम लोग पुराने घर पे भी देख लेते हैं, क्या पता उसकी बात करी हो। तो ये आ चुका हूँ मैं अपने ओल्ड हाउस में गाइस, और यहाँ का जो लैंप है ये रखा है, ये भी देखो ये नहीं जल रहा है। तो ये मिथ बस्टेड है। हमारा अगला मिथ दिया है दिव्यांश अग्रवाल ने, और इनका मिथ ये है कि रोल ऑन लिखने पर मेन मैजिक होगा। और गाइस अगर आपको भी अपने ऐसे ग्लिचेस और मिथ्स देने हैं तो भाई लिंक दिया है डिस्क्रिप्शन में, जाके आप उस फॉर्म में अपने वीडियोस अपलोड कर सकते हो और साथ ही में अपना नाम भी दे सकते हो। तो चलते हम लोग गाइस हमारे पीछे वाले कंटेनर्स के पास, जहाँ पे ये असली मैजिक होने वाला है। तो ये वाले रैम्प के पास आना है आपको, और यहाँ पे आपको एक न्यू रैम्प एडेड दिखेगा। अब आपको आर जी एस टूल में जाके लिखना है गाइस रोल स्पेस ऑन, और जैसे आप लिख दोगे ये गोल गोल घूमना चालू हो जाएगा गाइस, ठीक है। अब आप इस पर कुछ भी कर सकते हो, जैसे कि हम लोग ट्राई करते हैं इस पर अपनी बाइक ले जाने का और फिर देखते हैं क्या अलग चीज़ होती है। तो इधर मैं लाया अपनी बाइक और जैसे ही मैं इसे टकराया, देखो अभी तो कुछ अलग हो रहा है क्योंकि ये बार बार मैंने पढ़ रहा है तो मुझे नीचे गिरने नहीं दे रहा। ऐसे मुझे लगता है हर जगह से आएंगे तो कुछ अलग होगा। इस बार मैं थोड़ी पीछे से आया हूँ तो स्पीड ज़्यादा रहेगी, तो इस बार हम थोड़ा सा ऊपर रहेंगे और इस बार देखते क्या होता है। अरे यार ये तो बहुत तेज़ लग गई मुझे और मैं वहीं पे आउट हो गया। तो यही सेम चीज़ हम लोग कार से ट्राई करने जा रहे हैं क्योंकि कार में हम लोग आउट हो नहीं सकते। और देखते क्या होता। वो हो ये बिल्कुल परफेक्ट हिट था। ये देखो गाइस, मेरे को है ना इसने आसमान में पहुंचा दिया, वो भी मेगा रैम से भी ऊंची जगह पे गाइस। पता नहीं कितना ऊपर फेंका है कि मेगा रैम के भी ऊपर आ चुका हूं मैं। और अब शायद मैं दूर जाते जा रहा हूँ। देखते गाइस हम लोग कितना दूर गिरते हैं भाई। अरे यार ये तो वो जगह गाइस, ये देखो हमारे नीचे ट्रेन है और ट्रेन के बगल में भाई कितना दूर फेंक दिया यार मुझे, कितना दूर गाइस। देख रहे हो आप, डिस्टेंस देख रहे हो, इतना दूर फेंका मुझे और अभी भी कार रुकी नहीं है। ये मैं नहीं चला रहा हूँ, बटन आप देख लो, मैं नहीं चला रहा हूँ, ये उसके इम्पैक्ट से ही हम लोग पीछे आ रहे हैं। पता नहीं कितना दूर तक जाएंगे। तो यहाँ पर आके मेरी कार रुकी है गाइस, यार मज़ा ही आ गया। तो ऐसे अलग अलग मिस हो सकते हैं उस रोलर पे। अगर आपको और मिलते हैं तो कमेंट ज़रूर करना। और अगर आपको इसको ऑफ करना है तो आपको बस आर जी एस टूल में रोल ऑफ लिखना होगा और ये ऑफ हो जाएगा। और एक सेकेंड, शायद से मुझे कुछ और भी समझ में आएगा इस। एक बार फिर इसको ऑन करके देखते हैं। रोल ऑन लिखा, ऑन हो गया। अब मुझे लग रहा है जैसे आप इसको ऑफ करोगे ना तो ये उसी पोजीशन में ऑफ होगा। जैसे पहले देखो सीधा हुआ था, यहाँ पे देखो मैंने थोड़ा टेढ़े में कर दिया। तो आप अलग अलग कर सकते हो इसको। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। हमारा अगला मिथ ये है कि न्यू फायर ट्रक के ऊपर हमारा बंदा खड़ा नहीं रह सकता है। तो न्यू फायर ट्रक के ऊपर चलते हैं गाइस। वैसे इसके ऊपर यार एक लैडर है लंबी सी और काफ़ी मशीनें भी हैं। पहले तो खड़े होकर देखते हैं, फिर देखते हैं कि ये सब एक्टिवेट हो सकता है कि नहीं। तो मैं आ चुका हूँ बीचों बीच बिल्कुल, ठीक है। अब उतरने वाले हम लोग लैडर के ऊपर, ये आए और बाहर फेंक दिया। यार इसमें आप देखो कितनी चीज़ें, यहाँ पे एक लैडर है, वहाँ पे एक लैडर है, ऊपर एक लंबा वाला लैडर है जिससे कि हम लोग और हाइट पे पहुँच सकते हैं, वो खड़े हो जाता है बिल्कुल। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं इस फायर ट्रक में यार, लेकिन ये सब का यूज़ कैसे होगा भाई, कब होगा, यही समझ नहीं आ रहा। ठीक है, एक और बार ट्राई कर रहा हूँ मैं, और आप देख सकते हो यहाँ भी हम लोग फेल हो चुके हैं। तो ये मिथ कंफर्म्ड है। तो ये थे हमारे आज के सारे मिथ्स गाइस। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दो और मेरे चैनल पे नहीं हो तो सब्सक्राइब कर दो ऐसी Indian bike driving three D की वीडियोस देखने के लिए। और कमेंट कर देना नीचे अपने अपने मिथ्स, ताकि हम उनको ले अगले मिथबस्टर्स की वीडियो में। और मेरी पिछली वीडियो देखनी हो indian bike driving three D की तो आपकी स्क्रीन के ऊपर आ रही होगी, देख लो दबा के।